नमस्तेकार और आज हम खड़े हैं एक इंडियन पिकप ट्रक के सामने जिसका नाम है महिंद्रा इंपीरियो सिंगल कैब और डबल कैब मिलाके चार विरियंट्स आते हैं शुरू होती है चहलाग साथ हजार से और टॉप मॉडली कीमत है साथ लाग पचास हजार उपे यह टॉप मॉडल ही आप देख रहे हैं डबल कैबिन वी एक्स यह कमर्शल गाड़ी है तो परसनल परपस के लिए लेना थोड़ा मुश्किल होगा यह वाइट कलर आप देख रहे हैं रेड और ब्ल्यू कलर का भी ऑप्शन है तीन साल की वारेंटी देता है महिंद्रा इंप इंपीरियो के साथ जिसमें वाइकल ट्रैकिंग, जियो फैंसिंग, रूट प्लैनिंग, एसिस्टेंस, SMS अलर्ट्स और वाइकल रिपोर्ट्स जैसे फीचर्स आपको मिलते हैं और यह एकनॉमी ड्राइविंग के लिए फ्यूल स्मार्ट टेक्नलोजी रिलाक्सिंग ड्रा से लीफ स्पिरिंग स्पेंशन मिलेंगे, सिंगल प्लेट ड्राइ क्लच है इंपीरियो में और यह है रेडियल ट्यूबलेस टायर, 16 इंच के स्टील वील्स, आगे डिस्क और पीछे ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे, 3220 mm वील बेस है इंपीरियो का, सेफ्टी के अंदर लोड सें अंधेरे में कार को ढूंडने के लिए, और यहां पीछे आपको 1070 kg वेट कैपिसिटी मिलती है, सिंगल कैब में 1220 kg वेट कैपिसिटी मिलेगी, 211 mm ग्राउंड क्लियरियो का, और यहां पर ही आपको मिलेगा स्पेर वील, और यह लीफ स्पिरिंग सस्पेंशन आप देख हैं, और यह पैसेंजर साइड डोर खोलते हैं, तो यहां काफी अच्छी फिनिशिंग दी गई है, ब्लैक में, पावर विंडो के कंट्रोल्स दिये गए हैं, और स्पीकर्स हैं यहां पर, नीचे थोड़ी बाव स्पेस दी गई है, और यह हैं विनाइल फैब्रिक सीट्स, दो हैड्रस आपको मिलेंगे, काफी अच्छे कलर में हैं, फैब्रिक सीट्स, रीडिंग लाइट्स हैं, हैंडल बार्स हैं, यह बॉटल होल्डर है यहां पर, य यह खुल नहीं रहा है, यह ट्रोयलवी का चारजिंग पोर्ट है यह पर, और यह रीडिंग लाइट्स यहां पर दी गई हैं, पिछ वाली सीट्स के लिए, कुछ ऐसा देखता है, फ्रंट का डैशबोर्ड, टू दिन म्यूसिक सिस्टम, चार स्पीकर्स के साथ आपको मिल और थ्री स्पोक स्टेरिंग वील, काफी स्टाइल स्टेरिंग वील है, इस टाइप से खुलता है यहां पर, पीछवारी सीट्स के लिए यह एक बाटल होल्डर मिलता है यहां पर, आएब ड्राइवर साइड दोर खोल कर देखते हैं, यहां पर भी काफी शांदार फिनिश दी गई है ड्राइड पर, यह चारों विंडो के पावर कंट्रोल्स, नीचे थोड़ी बाटल होल्डर, और यह इस टाइप से दिखते हैं पैडल्स, यह थोड़ी बाट स्पेस दी गई है हाँ पर यह पावर और एको मोड के लिए फ्यूल स्मार्ट टेक्नलोजी, और फ्र कि इस्टाइलिश्ट डैश्बोड इसको उठाएंगे तो यहां नीचे स्पेस दी गई है और दो ग्लास होल्डर्स थोड़ी बहुत स्पेस हैंड ब्रेक के पास है आगे दो ग्लास होल्डर्स और दिये गए हैं यह है फाइव स्पीड मैनुवल ट्रांसमिशन और नीचे भी थोड़ी बहुत स्पेस दी गई है और ऊपर एसी के कंट्रूल्स दी गए हैं यहां पर यह म्यूजिक सिस्टम महिंद्रा का ओक्स सीडी और एफम रेडियो सपोर्ट करता है और यह फोर स्टैप ब्लोवर में एसी हैंडल बार यहां पर दिये गया है इसको खोलेंगे तो ग्लोब बॉक्स में आपको रिमोट मिलता है म्यूजिक सिस्टम के लिए यहार वैनेटी मिरर नहीं मिलेगा रियर व्यू मिरर है और ट्राइवर साइड भी नहीं मिलेगा और ऐसा दिखता है स्टेरिंग वील काफी अच्छी फिनिश दी गई यह स्टेरिंग पर और यहां लाइट के कंट्रोल्स यहां पर दिये गए हैं यह वाइपर के कंट्रोल्स हैं और यह शांदार वाइट बैग्राउंड में इंस्टुमेंट क्लस्टर आई अब फ्रंट का बोनेट खुलते हैं तो यहां आपको मिलता है चार्च स्लेंडर का पच्छी सो सीची डी आई कॉमन ड्रेल डीजल एंजन पिचेतर होस्पावर है दो सो बीस हैम का टॉर्क है तेरा का एवरेज आपको मिलेगा पच्छपन लिटर के फ्यूल टैंक से और एक सो बीस किलोमेटर की टॉप तो कैसी लगी आपको महिंद्रा इंपीरियो पिकप ट्रक हमें कमेंट्स होता ही है थैंक्यू झाल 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 झाल